आज हम इस वीडियो में आपको बजट का सरांश बताएंगे लोगों को बजट के बारे में कुछ समझ में आया हूँ या नहीं आया हूँ लेकिन दो बाते साफ है पहली बात है इन्फरस्टक्चर में खुल कर खर्चा और दूसरी बात है क्रिप्टो में 30% का टेक्स ये 30% का tax मानों लोगों के मन में खंजर की तरह चुम रहा है बात सही भी है क्योंकि profit हुआ तो हमारा, loss हुआ तो आपका ये कहां का इंसाफ है ये 30% का tax ट्वीटर पर trend किये जा रहा है और लोगों के मन में सरकार को इस तैसले को लेके मत भेग छड़े हुए है निर्मना सिता रमन ने ये तै किया है कि डिजिटल करेंसी इंकम पर आज से 30% का tax लिया जाएगा आईए अब जान लेते हैं दूसरे बड़े point के बारे में जो की है infrastructure पर खुल कर खर्चा आपको बतागे government capital expenditure 237.5 लाग करोड का है जो की पिछले साल से 20% जादा है जिसका मतलब है कि government इस बार infrastructure में खुल के पैसा खर्च करने वाली है जो की एक अच्छा पैसला है infrastructure यानि की highways, bridge और roads जान तब गाओं के इलाकों में किया जाएगा ताकि गाओं के लोगों को शेहर में आने में असानी हो transport में असानी हो, transport में असानी अगर होती है तो हमें एक जगे से दूसरी जगे में गुर्स को ले जाने में भी असानी होगी जिसके साथ ही साथ business में भी काफी हमें मुनाफ़ा मिल सकता है जो कि एक अच्छा पैसला है तीसरा बड़ा point जो उटकर आता है वो है income tax पर कोई भी changes नहीं किए गए जो कि एक बड़ा सवाल बनता है आप ज़रा सोच के देखी एक middle class आदमी जो कि सिर्फ 25,000 कमाता है महिने का उसको साल का 12,500 देना पड़ रहा हो उसके लिए यह तो कभी बड़ी बात हो गई और साथ ही साथ अगर वो आदमी अगर अकेला भी है उसको अकेला अपना खर्चा उठाना पड़ रहा है तो भी standard of living ठीक रहेगा लेकिन अगर उस आदमी के उपर दो तीन जनों का बोज हो एक में उसकी वीवी हो दो बच्चे हो तो फिर वो अपने इसमें 25,000 में पेट भरेगा यस वो 12,500 साल का टेक्स देगा हमारी government हमेशा सही digital इंडिया पर जोड देती आई है यही बात है कि government ने RPA digital currency को launch किया है इसे के साथ ही साथ ये digital currency blockchain पर बेस्ट होगी इसे के साथ ही साथ startup के लिए टेक्स की छूट 23 मार्च 2023 तब कर दी गई है और long term capital gains पर 15% से जादा अब सर्चार्च नहीं लिया जाएगा आई हो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो देश दुन्या की तमाम खबरों से जुडे रहरे के लिए बने रहेगे सीला उसके साथ